हे गाइस, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं DCAL stock के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 135.55 इसकी करंट प्राइस चल रही है। 52 वीक हाई की बात करेंगे तो 187.95 है और इसका 52 वीक लो 80 है। दोस्तों वीडियो बहुत ही शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने स्टॉक को पहले भी जो है सपोर्ट पे पकड़ लिया था। हमारे चैनल पर हमने वीडियो भी बनाई थी फरवरी मंथ में, यहाँ से हमें बाउंस देखने को मिल सकता है। काफ़ी अच्छी तेजी हमें यहाँ पे देखने को मिल चुकी है। अभी देखिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था 130 का, इसको भी हमने ब्रेकआउट कर दिया, फिर उसके बाद में रिटेस्ट हुआ, फिर से अगेन हमें ऊपर की ओर बाउंस देखने को मिल रहा है। अभी अगेन यहाँ पे एक लेवल इंपॉर्टेंट हो जाएगा हमारे लिए 140 का। देखिए यहाँ पे आने के बाद हमने दो बार रिजेक्शन ले लिया है यहीं से, तो पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहेगी अगेन हमें यहाँ से ऊपर की ओर ब्रेकआउट देखने को मिल जाए। अगर यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिल जाता है तो यहाँ पे 140 के ऊपर अगर कैंडल सस्टेन करके क्लोजिंग दे देती है तो इस जोन के नीचे का एसएल रख के हम इसमें जो है फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। इसके चलते फर्दर और भी स्टॉक में हमें तेजी कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। और दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। फाइनेंशियल ट्रेंड की बात करेंगे तो 2019 से 2022 तक का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। अगर हम कंपेयर करते हैं 22 को 21 के साथ में तो आप देख सकते हो रेवेन्यू और प्रॉफिट में दोनों में ग्रोथ देखने को मिल रही है प्रीवियस ईयर के हिसाब से। और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है यहाँ पे moderate numbers of red flag दिखाई दे रहा है जो कि निगेटिव पॉइंट है। तो चलिए दोस्तों हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। वन एनालिस्ट यहाँ पे 100% बाइंग की सलाह दे रहे हैं जो कि ठीक ठाक सलाह हम इसको कंसिडर कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको सारे पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट बता दिए हैं। इन सारे पॉइंट्स को मद्देनजर रखते हुए खुद की एनालिसिस करके स्टॉप लॉस लग के ही आप इसमें एंट्री का प्लान करें। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं एंजल वन ऐप में। दोस्तों आ चुके हैं ऐप में। ऐप में आने के बाद वॉच लिस्ट में आके सर्च बॉक्स में स्टॉक का नाम सर्च करके ऐड कर लेना है। हमें डी एस एल को पहले ही ऐड करके रख लिया है। यहाँ पे हम टैप करेंगे। टैप करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। सिंपली हमें बाय पे टच करना है। बाय पे टच करने के बाद अगर आप स्टॉक को बाय करके होल्ड करना चाहते तो आप डिलीवरी में करेंगे। Same day buy same day sell करना चाहते तो आप इंट्रा डे में करेंगे। यहाँ पे हमें क्वांटिटी एंटर करनी है। मान लीजिए हमें यहाँ पे इसकी सिक्सटी क्वांटिटी चाहिए तो यहाँ पे हम सिक्सटी क्वांटिटी एंटर करेंगे। नीचे में लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि स्टॉक को आप अपने मनपसंद प्राइस पर खरीद सकते हो। जैसे कि स्टॉक की प्राइस चल रही है one thirty six point forty five. अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं वन थर्टी फाइव पे तो यहाँ पे आप एंटर करेंगे। जब भी स्टॉक की प्राइस यहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी कि जो भी स्टॉक की करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली हमें बाय पे टच करना है। <clears throat> बाय पे टच करने के बाद कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसेस रहेगी इंट्रा डे के लिए भी। दोस्तों ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही इसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।